दोस्तो अभी के समय है भारत का अगर कोई सबसे बड़ा गैंक्स्टर है तो वो है लॉरेंस पिश्णोई एक ऐसा गैंक्स्टर जो जेल में बैटे बैटे अपने दुश्मनों को उपर पहुचानी की ताकत रखता है वो गैंक्स्टर जो ओपन ली बाबा सिद्दकी की हत्या की जिम्मेदारी ले रहा है भला क्यों लॉरेंस बिश्णोई पढ़ा है सल्मान खान की जान के पीछे सिद्धु मूसेवाला और बाबा सिद्धिकी के बाद अब सल्मान खान और मुनावर फारुकी है लोरेंस बिश्णोई के टार्गेट पे लेकिन क्या सच में सल्मान खान को मार पाना लोरेंस बिश्णोई के लिए इतना असान है बला मुंबई पुलिस सल्मान खान की सिक्योरिटी के लिए क्या क्या कर रही है इन तमाम चीजों को हम आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं तो इसलिए वीडियो से एंड तक बने रहे हैं जब तक जिंदा रहूँगा सल्मान भाई के साथ ही रहूँगा दोस्तो हाली में जिस तरीके से बाबा सिद्धिकी का अंत किया गया है ये सब होता देख राजनीतिक और बॉलिवूड जगत के कई सारे बड़े बड़े लोगों की नींदे उड़ी हुई है और अगर आप बाबा सिद्धिकी के बारे में नहीं जानते तो हम आपको बता दें कि ये कोई आम इंसान या कोई आम निता बिलकुल भी नहीं है बलकि ये तो ऐसे खास व्यक्ति थे जिनकी पहुँच काफी ज़्यादा दूर तक थी बाबा सिद्धिकी तीन बार विधायक रह चुके थे बताया जाता है कि उनका कनेक्शन दाओ दिवराहिम के साथ भी रहता है बॉलिवुड में भी बाबा सिद्धिकी की तूती बोलती थी सल्मान खान के परिवार और बाबा सिद्धिकी के परिवार के बीच काफी ज़्यादा गहरे रिष्टे थे और इन्ही बाबा सिद्धिकी के अंत करने की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्णोई की गैंग ने लिया दरसल ये बात है दशायरे की रात की समय था तकरीबन सवा 9 बजे उस समय बाबा सिद्धिकी अपने बेटे जिशान के दफ्तर के सामने पटाखों को फोड रहे थे और उसी दुरान तीन हमलावर आते हैं गाड़ी से निकलते हैं और ताबर तोड फाइरिंग करने लगते हैं वो 9 mm की गोलियां बाबा सिद्धिकी के सीने में लगती है इसके बाबा सिद्धिकी को तुरंत एमरजंसी में लिलावदी हॉस्पिटल ले जा जाता है और तकरीबन दो घंटे तक उनका इलाज भी चलता है डॉक्टर उनकी जान बचाने की पूरी कोशिश करते हैं वहीं दूसरी तरफ उस समय सल्मान खान बिग बॉस के सैट पे शूटिंग करने के लिए गयवे थे लेकिन जैसे उन्हें इस खबर के बारे में पता चलता है तो वह शूटिंग को ततकाल में छोड़कर हॉस्पिटल के लिए रवाना हो जाते हैं लेकिन डॉक्टर अन्त में बाबा सिद्धिकी को बचा नहीं पाते और तकरीबन साड़े ग्यारा बजे उन्हें मृत गोशित कर दिया जाता है अब ये पूरा केस किसी आम आदमी का तो था नहीं ये काफी ज़्यादा हाई प्रोफाइल केस था इसलिए तुरंत मुंबई पुलिस इस केस में एक्टिव हो गई जिसकी वज़े से इस केस के 6 मुख्य आरोपियों में से 3 को गिरफतार करने जाता है एक का नाम है गुर्मेल जो की हरियाना का है परवीन जो की मुंबई का है और धर्मरा जो की यूपी का है इसके अलावा बाकी के तीनों आरोपी अभी के समय फरार है इस हमले के बाद मुख्य मंतरी एकनाशिंदे का बयान भी सामने आया और उन्होंने साफ साफ कह दिया कि जिनोंने भी ये काम किया है उन्हें बक्षा नहीं जाएगा फिर चाहे वो कोई भी क्यों ना हो चाहे वो बिश्नोई गैंका हो या फिर अंडरवर्ड की किसी और गैंका पूरे केस की सक्त कारेवाई होगी और जिने भी धमकाया जा रहा है उन्हें भी सुरक्षा दी जाएगी बाबा सिद्धिकी बॉलिवूड के बड़े-बड़े सुपरस्टार्स के काफी जादा करीब थे जब जब ये इफ्तार पार्टिया करते थे तो उसमें फिल्मी जगत के कई सारे बड़े-बड़े सितारे आते थे चाहिए शारुक खान और फिर सल्मान खान बाबा सिद्धिकी और उनका परिवार दोनों के ये काफी जादा करीब है और एक बार जब शारुक खान और सल्मान खान के बीच लड़ाई हो गई थी तो उस लड़ाई को खतम भी बाबा सिद्धिकी ने करवाया था दोस्तों बताया जाता है कि साल 2008 में एक्ट्रेस कैटरीना कैफ के जनम दिन के मौके पर करन अरजुन के साथ साथ बॉलिवूड के और भी कई सारे बड़े बड़े अभी नेता शामिल हुए थे और उसी बड़े पार्टी के दोरान इन दोनों के बीच में आपस में कलेश हो गया था जिसकी वज़े से इन दोनों के बीच में हाथ अपाई भी हो गई थी इसके बाद इन दोनों के बीच में बादचीत बंदो गई साल 2013 में बावा सिद्धिकी नहीं अपनी इफ्तार पाटी के दोरान शारुख खान और सल्मान खान के बीच की दूरियां और जगडों की सुला कराई थी बावा सिद्धिकी नहीं दोनों को एक दूसरे के साथ गले मिलाया और फिर से दोनों को दोस्त बना दिया जिसकी विज़े से करन अरजुन की दोस्ती फिर से ट्रैक पे आ गई बावा सिद्धिकी केवल बॉलिवूड के करीबी नहीं थे क्योंकि उनके तार तो अंडर वर्ल्ड के साथ भी जुड़े वे थे ऐसा भी का जाते है कि बॉलिवूड और अंडर वर्ल के बीच में जो ब्रिज है उस ब्रिज का काम बावा सिद्धिकी करते थे क्योंकि खबरों के मुताविक बावा सिद्धिकी का संबंद दाओ दिबराहिम के डी कमपनी के साथ है और तो और बाबा सिद्धिकी को लेंड माफिया भी का जाता है इसलिए बाबा सिद्धिकी के कई सारे लोगों से जमीन के सिलसले को लेकर जगड़े होते आ रहे हैं और ये बताया जा रहा है कि लॉरेंस बिश्णोई की गैंग ने बाबा सिद्धिकी को इसी लिए मरवाया है क्योंकि वो सल्मान खान के काफी जादा करीब है और आपको बता दे कि लॉरेंस बिश्णोई का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो है सल्मान खान उनकी जिंदगी का अगर कोई सबसे बड़ा टार्गेट है तो वो है सलमान खान क्योंकि आपको बता दे कि सलमान खान ने साल 1998 में हम साथ साथ है फिल्म की शूटिंग के दोरान दो काले हिरणों का शिकार किया था ऐसे आरोब सलमान खान के उपर उस समय लगे थे और यही वो सबसे बड़ा रीजन है कि सलमान खान की जान के पीछे लौरेंस बिशनोई पड़ा है क्योंकि आपको बताते कि लौरेंस बिशनोई समाज से आता है सल्मान खान के घर के बाहर गोलिया फाइरिंग की गई थी और इन तमाम हमलों की और धमक्यों की जिम्मेदारी लौरेंस बिश्णों की गैंग नहीं लिया है सल्मान खान और बाबा सिद्धी के रिष्टों का आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हो कि चुनाओं के दौरान सल्मान खान खुद बाबा सिद्धी की का प्रचार कर चुके है और इसलिए अभी के समय सल्मान खान की जान पे काफी जादा बड़ा खत्रा मंड़ा रहा है जिसके चलते फिलाल उनकी बिग बॉस की शूटिंग भी कैंसल कर दी गई है और लौरेंस बुचनो ये सब इसलिए कर रहा है क्योंकि सल्मान खान के ऊपर काले हिरन के शिकार के आरोप लगे हुएं दरसल ये बात है 26 साल पहले की जब साल 1998 में हम साथ साथ मूवी की शूटिंग के दौरान सल्मान खान तबू और बाकी के एक्टर्स जोदपुर में अपनी फिल्म की शूटिंग कर रहे थे और उसी दौरान सल्मान खान एक काफी बड़े कांड में फस गए क्योंकि उन पर ये आरूप लगे कि वो जिपसी में बैटकर सैट की लोकेशन से 40 किलोमेटर दूर जंगलों में गए और वहाँ जाकर उन्होंने दो काले हिर्णों का शिकार किया जहाँ पे सल्मान खान ठहरे हुए थे वहाँ पे काले हिर्णों के अफशेज भी मिले थे इसके बाद सल्मान खान को जेल भी हुई थी और कुछ दिन उन्हें जेल में भी रहना पड़ा और इसके बाद वो जमानत पे बाहर तो आ गए उसके चलते आज सल्मान खान को डरके साय में रहना पड़ रहा है और उनकी जान पे खतरा मंड़ा रहा है क्योंकि विश्णोई स पूरे देश में उस समय फेमस हुआ जब 2022 में सिद्धू मुसे वाला हट्पांट के जिम्मेदारी लॉरेंस विश्णोई ने अपने आप पर ली और हाली में बावा सिद्धी की जो कि सल्मान खान और पूरे बॉलिवूड जगत के काफी जादा करीबी है उन्हें भी लॉरे लॉरेंस विश्णोई के लिए अपनी धमकी को पूरा कर पाना बिल्कुल भी इंपॉसिबल नहीं है इसलिए अब जब सल्मान खान को लॉरेंस विश्णोई ने अपने निशाने पे लिया है तो सल्मान खान के ऊपर भी खतरा मंडराता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि इन सब में सबसे बड़ा सवाल क्या है दोस्तों सबसे बड़ा सवाल यह है कि अभी के समय लॉरेंस विश्णोई साबरमती जेल में बंद होने के बावजूद भी भला लॉरेंस विश्णोई अपनी गैंग के साथ कनेक्टेड कैसे हैं कहीं लॉरेंस विशनोई को जेल के अंदर वी आईपी ट्रीटमेंट तो नहीं दिया जारा जिसके चलते वो अपने सारे काले कारनामों को अंजाम दे सके ये तमाम सवाल लोगों के मन में उठ रहे हैं और दोस्तो एक और शौकिंग बात यह है कि चाहे मुंबई पुलिस ओ या फ से इस केस को लेकर सवाल जवाब नहीं कर सकता और ना ही लॉरेंस विशनोई को कस्टडी में रख सकते हैं सल्मान खान के साथ साथ अभी के समय लॉरेंस विशनोई के टार्गेट पे मुनावर फारुकी भी बनाओ है क्योंकि हाली में लॉरेंस विशनोई की गैंग ने मु प्लस की सिक्यूरिटी मिली हुई है अब ज़र आप इस फोटो को ध्यान से देखिए ये फोटो बाबा सिद्धिकी के अंतिम समय की है जिसमें सल्मान खान की आखों में लॉरेंस बिश्णोई को लेकर जो घुसा है और बाबा सिद्धिकी को खोने का जो गम है वो साफ साफ अगर आप सल्मान खान के बॉडिगाड यानि की शेरा की तरफ देखेंगे तो शेरा को देखकर भी ये बात साफ साफ पता चल रही है कि वो सल्मान खान की जान बचाने के लिए अपनी जान से खेलने को भी तैयार है खेर दोस्तों आपको क्या लगता है क्या शेरा और मु ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाय बाय जैहिन